नमस्कार दोस्तों सेर्फ में टूटोरियल में फिर से आपका स्वागत करती हूं यह वीडियो जो है नेट जारेफ क्विक प्रिपरेशन 2020 के लिए तयार किया गया है यह हिस्ट्री प्रिवियस एर कोश्चन है नेट जारेफ के लिए तो इसी सिलसले को आगे बढ़ाते हैं और आज का यह प्रिवेस कोश्चन पेपर जो है वह विश्चेस रूप से सिर्फ मुगल समराज से लिया गया है मुगल समराज की राजनितिक विकास कहा है या मुगल समराज की जो अपलवदिया रही है उससे रिलेटेड है तो क्वेश्चन नमबर वन यह कथन और कारण और अधारित क्वेश्चन है अकबर राजपुतों से मित्रता अस्थापित करना चाहता था कारण बताइए तो मुगलों के मद्ध एस्या से संबंद विश्चेद हो जाने से अकबर को मैत्री पुर्ण संबंद भारत में अस्थापित करना आवस्यक था ऐसा नहीं है वह अ निमलिखित घटनाओ को काला नुक्रम में विवस्तित कीजिए कूट का उप्यों करते हो उत्तर दीजिए यानि पानीपत का यूद हल्दी घाटी का यूद बक्सर यूद धर्मत का यूद तो इसमें ये देखना है कि सबसे पहले कौन सा हुआ था था तो पानीपत का प्र फिर दू हल्दी घाटी का यूद उसके बाद धर्मत का यूद चार उसके बाद से बाद देखना है बक्सर का यूद, ओके, तो इसका आंसर होगा A Q3, इसमें मिलान करना है यह जो उप नाम दिये गए है और उसमें जो मुगल कालिन साशको के नाम दिये गए है जहिरुदीन, जलालुदीन, नुरुदीन, आलमगिर सबसे पहले मैं बता दूँ, कि जलालुदीन तो अकबर को कहा जाता है तो B का 1 देखेंगे, तो B का 1 किसमें है? A में, B में है, B नंबर में यानि कि इसमें कहीं और नहीं है 1 तो यानि कि B बिल्कुल सही है तो यानि एक का टू हो जाएगा जहरुदीन किसको कहा जाता है बाबर को जलालुदीन अकबर को नुरुदीन जहांगिर को आलमगिर औरंग जेप को तो थी का अंसर हो जाएगा बी जून 2011 में पूछा गया है निमलिखित में से कौन सा यूग में सुमेलित नहीं है यानि कि सुबो की संख्या देखना है अकबर के समय में 15 सुबे ते सही है जहांगिर के समय में 17 सुबे ते यह भी सही है लेकिन औरंग जेप के समय में 24 सुबे ते यह गलत है तो यह सही सुमे कि लड़ाई, खानवा कि लड़ाई, पानीपत की तीसरी लड़ाई, पानीपत की पहली लड़ाई, तो कनाज की लड़ाई कब हुई थी, पंद्रसो, कनाज या विलग्राम की लड़ाई जुका थे, पंद्रसो चालिज में ही हुई थी, ठीक है, खानवा की लड़ाई, खानवा की लड़ाई हुई थी 1527 या 28 में हुई होगी पानी पत की तीसी लड़ाई 1700 तो 161 में हुई थी पानी पत की पहले लड़ाई 1526 में यानि कि सबसे पहले आता है पानी पत की पहले लड़ाई तो चार नमबर पहले हो गया उसके बाद से खानवा की लड़ाई दो उसके बाद से कनोज की लड़ाई और सबसे तीसरी लड़ाई 1761 में हुई थी तीन तो इसका फाइव का अंसर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं Question No.6 इसमें करना क्या है कि अकबर काली निम्नांकित घटनाओं में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है इसमें ये देखने है कि जैसे मेरता को हस्तकत करना 1562 में ये सही है असरिगार का घेरा 1601 में ये भी बिल्कुल सही है मुणवाना का वीज़ाई 1564 में सही है उर्चा की विजए 1582 में ये गलात है तो ये सही सुमेलित नहीं है Q7 राज दिलक के तुरंत पस्चात जहांगीर द्वारा जारी किये गए आध्यादेशों में दस्वा आध्यादेश संबंधिता जागिरदारों के छेता से ये थोड़ा सा बहुत ही डिपली और बेसिक कोशन पूछा हुआ है कि जैसे हम लोग तो जानते हैं कि 12 आध्यादेश जारी किया जब जागिर गदी पर बैठा तो लेकिन हर एक अगर बात करें कि हर आध्यादेश में उसने क्या लिखा तो ये कठीन हो जाएगा लेकिन इसमें पूछ दिया है कि 10 आध्यादेश में किस से संबंदी थे हैं तो जागिर दारों के छेतर से दिसंबर 2010 में जो कोशन पूछे गए हैं किसने मुगल समराज के पतन का महान फर्म ग्रेट फर्म सिधान्द का परयोग किया करेन लियोनार्ड करेन लियोनार्ड ने मुगल समराज के पतन का महान फर्म सिधान्द का परयोग किया था साहू को मुगल कैद से किसने मुक्त किया सहजादा आजम ने साहू को मुगल कैद से किसने आजम किया सहजादा आजम ने सहजादा आजम कौन था अरंग्जेब के मितु के बाद मुगल संबराजी का उत्रादिकारी बना था क्वेशन नमबर तेन दिसंबर दोहजार नौ में जो पूछा गया है कि मेवार के महाराना परताप का जुन पंद्राश शोचियत्तर इसमी में 1576 में होने वाले मुगलों के विरुद संगर्ष में अबूल फजल ने कौन सा यूद किया गो गुंदा का यूद किया था कौन सा यूद किया था मैवार के माना प्रजुन मुगलों के बिरुद है संगर्ष कवबुल फजल ने कौन सा यूद कहा है गो गुंदा का यूद कहा है वैसे इसे हल्दी घाटी का भी यूद कहा जाता है जून 2009 इस मेन सुमयलित करना है जैसे राजमहल का यूद पानिपत का दूति यूद खानवा का यूद और खागरा का यूद तो पानिपत का यूद कहा था 1556 इस भी निकी बी का त्री देख लेते हैं बी का तरी क्कोरन दो आ रहा है jag एक ए और एक D, पानि पत का यूद, खानवा का यूद का भुआ था 1527 में, यहां 3 और 3 है कि नहीं नहीं है, यानि कि D सही है, उसके बाद देख लेते हैं, राज महल का यूद का हुआ था 1566 में यानि 1566 में, और घागरा का यूद का भुआ था 1529 में, इसका आंसर हो जाएगा D, सब्सक्राइब का अंसर क्या होगा डी कि क्विश्चन नमबर 12 अक्पर ने 1567-68 में शित्तोड आक्रमन के समय मेवार का सासक कौन था राना उदय सिंग था निशान दास्तवेजों को परिभासित किया गया है मुगल सहजादों के नाम से भीजे गए पत्र निशान दास्तवे पर निशान का मतलब क्या होता है वैसे दास्तवेज जो मुगल सहजादों के नाम से भेजे गए पत्र है इस फिर अब कथन और कारण पर अधारित कोशन मुगल पश्चमी दकन की भूमी विवस्था को पुनरगठित करने में सफल नहीं हुए कारण अहमद नगर खान लेकिन और सही है तो इसका आंशर जाएगा डी। कोशन नमबर पंद्र ह्लिकाट सारोडि युए की बीच में लड़ी गई। में कोज और कारण फे बेस्ट कोश्चन मुगल समराज सारवजानिक खबरों के लिए आश्चर जनक रूप से तिव्र जनकारी चक्कर द्वारा संबन दी था मुगल बाचा को दुरस्त प्रांती रजधानियों से सूचना परतिवेदन कुछ दिनों में नहीं मिलते थे जो की जन स्रोतागान हॉल में रोज बढ़ जा सकते थे यह सही है और आर गलत है क्या कहरा है कथन क्या कहरा है कथन कहरा है मुगल समराज सारुजनी खबरों के लिए आश्चर जनक रूप से तिवर जनकारी चक्कर द्वारा समधित था चलिए कुरिशन नमबर 17 बलख और बदखसा पर आकर्मन और सह चहा द्वारा कंधार के बाद एक तीन घेरा बंदियों का परिणाम खून बहाने 30-40,000 लोग की मिर्टू और 45 मिलियर रुपिय के वियाय के अलावा कुछ नहीं था बदखसा और बलख का आकर्मन इसका मुगल संसादनों पर कोई परभाव नहीं पड़ा ये सही है और आर्ग गलत है क्रेशन नमबर 18 इसको सही काल करमान अनुकरम में लिखना है घागरा का यूद, कालिंजर का यूद, पानीपत का दूतिय यूद और तालिकोटा का यूद आप दिमाग लगा सकते हैं सबसे पहले वह था घागरा का यूद कब वह था 15-29 में कालिंजर का यूद, 15-45 में पानीपत का दूतिय यूद, 15-56 में तालिकोटा का यूद, 15-65 में तो इसका आंसर एह होगा क्रेशन नमबर 19 बाबर ने गाजी का खिताब कब अपनाया बाबर ने गाजी का खिताब अपनाया 15-27 में जून 2007 में जो कुशन पूछा गया है कि जहांगी ने जिस परंपरा को आरम किया उसके अंतरगत मेवार के राना को मुगल दरबार में उपस्तित होने और सेवा करने के उतरदय उसे मुक्त कर दिया गया वह अमेर के राजा मान सिंग को अपमानित करना चाहता था नहीं यह तो गलत है आर गलत है यह सही है इसका अंसर हो जाएगा 20 का C 21, question number 21, किसने मुगल सहरों को सीविर नगर कहा है याद रखेगा मुगल सहरों को किस तरह का नगर कहा गया है बढ़िया ने क्या क्या है तो मुगल सहर को सीविर नगर कहा है बढ़िया ने निम्रकित में से किसने 16 Moss2 में भारत की खुल जन संक्या को 10 कड़ों की लगा अनमानित किया मूर लांड ने 1600 AD में भारत की कुल जन संक्या को 10 कड़ों किस ने अनमानित किया था तो मूर लांड ने question number 23 यह सूमेलित करना ने सही एतिहाई हर्टना है और वर्स हैं तो इसमें मालवा का विजय कब हुआ था 1561 में और ये अकबर की सबसे पहली विजय थी और अकबर की सबसे लाश्ट विजय 1601 में अश्रगड की विजय थी मैं आपको बता देती हूं इबादत खाने को बंद करना कब बंद किया गया तो 1582 में उसके बाद से इलाही समवत का सुत्रपात कव हुआ था 1584 में और 1584 में उडिशा की विजय कव हुई थी इलाही समवत का सुरुवात 1584 में और उडिशा की विजय फिप्टिन नाइन टुटू इसवी में तो इसका आंसर हो जाएगा ए निम्लकित का सही कालकरम था अपने शही उत्तर का चैन नीचे दिये गया कूट से कीजिये तो सही कालak मुगलों द्वारा बलक परतिकार बलक बयातिकार खान जहा लोदी का विद्रो गुल कुन्डा और विजापुर्श संदी निजाम साही कांत इसका कालकरम होगा सबसे पहले खान जहा लोधी का विद्रो तुगलक वंस से ही रिलेटेड हैं उसके बाद से आता है निजाम साही का आंत उसके बाद से आता है गुलकुंडा और विजापूर से संधी और लाश्ट में मुगलो द्वारा बलख पर अधिकार तो यह रहा question number 24 आगे देखते हैं क क्पेशन नमबर 25 इसमें भी स्टेटमेंट और कौज दिया गया है वर्स 1690 में औरंगजेव नेक फरमान मदद मास को पूर्ण रुप से वनसानुगत बना दिया औरंगजेव मराठो को मुगलों के नियंदर में लाना चाहता था तो मदद मास को वनसानुगत बना दिया ये सही है तो यानि ये गलत आर सही अंसर डी होगा जैनो के संरक्षकते कौन इसमें से कौन सा मुगल सासक जैनो का संरक्षकता बाबर तथा हुमायू हुमायू तथा अकबर अकबर तथा जहांगीर जहांगीर अकबर तथा जहांगीर बाबर ने आत्म कथा लिखी थी सा इतिहांसकार मुगल समराज के पतन की मुगल केंदरित अभिगत से सम्मत नहीं है इर्फान हभीब एक बहुत बाड़े मद्यकाली इतिहांसकार रहे हैं आधुनिक इतिहांसकार हैं किस पिरियड के तो मद्यकाली पिरियड के तो यह रहा मुगल समराज की उपलब्दियों से समंधित है यूजिस नेट में पूछे गए प्रिवियस एर कोश्चन पेपर आप देखें और आपके एक्जाम में बहुत ही महत्पूर्ण साबित होगा तो आप देखें अच्छे से कंप्लीट कर ले और वीडिय के साथ फिर से उपस्तित होंगी तब तक के लिए आपको धन्यवाद है